नमस्कार, शालिनी पेज पे आपका स्वागत है। आज मैंने राजमा की रेसिपी आपके संग शेयर करी है। यदि ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। मेरा नाम है शालिनी गर्ग सिंघल और मेरे पेज का नाम है cooking experience. Thank you very much.
एक कटोरी राजमा मैंने आठ से दस घंटे के लिए भिगोने रख दिया था। अब मैं इसे कुकर में से बॉईल करूँगी। इसके लिए मैं इसमें बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाला जो सोडा होता है वो थोड़ा सा इसमें डालूँगी और थोड़ी सी हल्दी डालूँगी। हल्दी मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि बेकिंग सोडा से थोड़े से राजमा कालापन आ जाता है, इसलिए हल्दी डालने से उसका रंग जो है वो बरकरार बना रहता है। और ये मैंने एक आलू ग्रेट करके रखा है, इससे आलू डालने से इसमें गाढ़ापन आ जाता है, इसलिए मैंने इसमें आलू डालूँगी। ये मैंने एक आलू ग्रेट करके रखा है वो डालूँगी। और मैं इसके अंदर नमक नहीं डाल रही हूँ। नमक मैं इसलिए नहीं डाल रही हूँ, नमक से राजमा देर से उबलता है, इसलिए मैं इसे धीमी आंच पे चार से पाँच सीटी ले लूँगी इसकी। चार टमाटर, एक हरी मिर्च और थोड़े से अदरक को मैं मिक्सी में पीस लूँगी। कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल चढ़ा दिया है। अब मैं इसमें जीरा डालूँगी, हल्दी डालूँगी और देगी मिर्च डालूँगी और सूखा धनिया और एक चम्मच गरम मसाला और ये है चना मसाला। चना मसाला आप कोई सा भी ले सकते हैं, चाहे तो एमडीएच का ले लीजिए, चाहे भी कोई भी पैकिंग का या खुला ले लीजिए। ये मैं चना मसाला डालूँगी इसके अंदर। और ये टमाटो मैंने पीसे थे, जो टमाटर जो मैंने पीसे थे वो उसके अंदर मैं डाल दूँगी। और इसे जब तक भूनूँगी जब तक ये घी ना छोड़ दे। ये कढ़ाई में अपने आप घी छोड़ने लगेगा ये, तब तक मैं इसे भूनूँगी। ये मसाला भून चुका है। अब मैं इसमें हरा धनिया डाल दूँगी। मैं बाद की अपेक्षा शुरू में ही डालूँगी ताकि इसका टेस्ट इस राजमे के अंदर ही आ जाए। अब मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी इसमें, क्योंकि मैंने शुरू में नमक नहीं डाला था इसलिए अब डाल रही हूँ। अब जो ये राजमा है मैं इसको इसके अंदर ओस दूँगी। इसमें बॉईल आ चुका है। अब मैं ये नींबू का रस है वो इसके अंदर डाल दूँगी। अब मैं इसे धीमी आंच पे 10 से 15 मिनट के लिए इसे खदकने दूँगी और जब इसमें गाढ़ापन आ जाएगा तो फिर मैं इसे बंद कर दूँगी।
ये देखिए राजमा बनके तैयार है। मैंने इसे धनिया और मिर्च के साथ इसे गार्निश किया है। यदि ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। मेरा नाम है शालिनी गर्ग सिंघल और मेरे पेज का नाम है cooking experience. Thank you very much.